टोटल बारह tense में verb के अलग अलग फॉर्म यूज करने के लिए एक सिंपल सा ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं। जिस tense के नाम में कंटिन्यूअस नाम आता हो उसमें verb का आईएनजी फॉर्म आप यूज कर दीजिए। Present continuous, past continuous, future continuous, इसमें verb का आईएनजी फॉर्म लगेगा। इसके अलावा यहां पर भी देखिए present perfect, past perfect continuous, future perfect continuous, इन तीनों में भी verb का आईएनजी फॉर्म लगेगा क्योंकि कंटिन्यूअस नाम यूज किया जा रहा है। जिसमें सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट नाम आए उस tense में verb का थर्ड फॉर्म यूज होता है। Present perfect, past perfect, future perfect, ये तीन में हो गया। टोटल नौ tense आपका verb का फॉर्म क्लियर हो गया। इसके अलावा फ्यूचर इंडिफिनिट tense में verb का हमेशा फर्स्ट फॉर्म यूज होता है। पास्ट इंडिफिनिट में अफर्मेटिव में सिर्फ verb का सेकेंड फॉर्म और बाकी सब में verb का फर्स्ट फॉर्म। और प्रेजेंट इंडिफिनिट में अफर्मेटिव सेंटेंस में verb के फर्स्ट फॉर्म में यस या यस या verb का फर्स्ट फॉर्म लगता है, बाकी सब में verb का फर्स्ट फॉर्म यूज किया जाता है।